सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि टॉप 16 कंटेस्टेंट के बीच मुकाबला शुरू हो गया था और सभी को बॉस दी गई थी जिसमें कुछ नंबर्स लिखे थे। उसके बाद आओचेन का मुकाबला लीजिन के साथ और आओचेन ने एक बार फिर से लीजिन को हरा दिया था। इसके बाद कुछ और कंटेस्टेंट का भी मुकाबला हुआ जो टॉप 8 में पहुंच गए थे। साथ ही शेनिंग भी टॉप 8 में अपनी जगह बना ली थी। इसके बाद आओचेन को शेनिंग के बचपन के बारे में पता चलता जो कि उसे नहीं पता था, जिससे हाओचेन को बहुत बुरा लगा था। इसलिए हाओचेन शेनिंग को कई बार ले गया था। अब हम वो जगह देखते हैं जहां बैटल किए जाते हैं। रेफरी टॉप 8 मुकाबले अनाउंस करता है। रेफरी कहता है कि हमने दो तरीकों से बैटल करने का फैसला किया है। पहला मुकाबला ऐसा होगा जिसमें एक व्यक्ति को अपने से ज्यादा पावरफुल व्यक्ति से मुकाबला करना होगा। फिर वो लेवल 4 के असेसिन मोनिंग का नाम लेता है और उसकी बैटल लेवल 5 के डियायांग के साथ अनाउंस करता है। इसके बाद दोनों की बैटल शुरू होती है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी। डियान निंग से लड़ते हुए कहता है कि तुम मेरे साथ खेलना चाहते हो। ये कहकर वो बहुत तेज हमला करता है जिससे असेसिन निंग बचने की कोशिश करता है मगर वो ऐसा नहीं कर पाता और डियान की चेन में वो फंसकर नीचे गिर जाता है और उसका वेपन भी दूर गिर गया था। फिर डियान निंग से कहता है कि तुम मुझसे कभी नहीं जीत सकते, लेकिन निंग हार नहीं मानता और अपने मैजिक से अपना हथियार उठा लेता है और तेजी से डियान का गला काट कर कहता है कि तुम वो हो जो ये मुकाबला हारने वाले हो और इसी के साथ मोनिंग ये मुकाबला जीत जाता है। अब शेनिंग और हुआंग का मुकाबला होता है। हुआंग वैसे तो जानता था कि शेनिंग बहुत स्ट्रोंग है, लेकिन वो पूरी हिम्मत से लड़ता है और शेनिंग से बचने की कोशिश करता है, लेकिन शेनिंग उसकी सभी स्किल का आराम से सामना करती है। यहाँ तक कि हुआंग का एलिमेंटल फर्नेस भी शेनिंग के सामने ज्यादा देर तक नहीं टिक पाता और शेनिंग ये मुकाबला जीत जाती है। इसके बाद आओचेन का मुकाबला शुरू होता है जो कि सामने लियाओ यू के साथ था। अब मुकाबला शुरू होता है। मुकाबला शुरू होते हैं लियाओ बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हमला करता है और जोर से चिल्लाकर वाइल्ड वर्मिलियन को बुलाता है। तभी आसमान में बहुत बड़ा फीनिक्स की तरह दिखने वाला एक पक्षी आता है जिसे देखकर ऊपर बैठे एक मैजिशियन टेम्पल के मास्टर कहते हैं कि अब मुकाबला अच्छा होगा। लियाओ अपने पक्षी को हाओचेन को खत्म करने का ऑर्डर देता है। तभी वहाँ बैठी एक लेडी मास्टर कहती है कि वो पक्षी लेवल 7 की स्ट्रेंथ का है। हम उस पक्षी को देखते हैं जो बहुत तेजी से हाओचेन की तरफ बढ़ता है। हाओचेन पहले उस पक्षी को देखता है और फिर उस पक्षी से भी तेज उस पर हमला करता है और उसी दौरान वो अपना आर्मर सूट भी पहन लेता है और मैजिक स्वॉर्ड भी उसके हाथ में आ जाती है और फिर वो अपनी होली प्रोटेक्टर स्किल का इस्तेमाल करता है और तेजी से जाकर लियाओ के सिर के पास अपनी स्वॉर्ड कर देता है। इसका मतलब यह था कि अब लियाओ हमला नहीं कर सकता था और हाओचेन ये मुकाबला जीत चुका था।
लियाओ हाओचेन से पूछता है कि तुम मेरे वाइल्ड वर्मिलियन से कैसे बचे? तो हाओचेन बताता है कि मेरे पास होली आर्मर सूट था जिसे कोई भी जला नहीं सकता। तभी बाहर बैठा एक असेसिन कहता है कि demon god emperor Feng Jiu भी हाओचेन से कुछ कम नहीं है। वहीं ली जिन शेनिंग से कहती है कि मेरे ही वो आर्मर हाओचेन को दिया था। वहीं मास्टर यिंग भी उस आर्मर के बारे में बताते हैं कि वो आर्मर असेसिन टेम्पल ने बनाया है, जो कि हवा, आग, बिजली जैसे एलिमेंट का सामना आसानी से कर सकता है। वहीं ऊपर बैठे एक मास्टर कहते हैं कि अच्छा है, लेकिन ऐसा ही चलता रहा तो उनकी फैमिली का हिस्सा बन जाएगा। वहीं हाओचेन यह मुकाबला जीत चुका था। इसके बाद रेफरी टॉप एट के फाइनल मुकाबले को अनाउंस करता है। अब मुकाबला अनाउंस होता है जो कि यांग और डुआन के बीच था। तभी लीडर हान कहते हैं कि डुआन ये कहाँ है? तभी डुआन बैटल फ़ील्ड में अपनी बाइक के साथ आता है, जिसे देखकर बाहर बैठे बच्चे बहुत खुश होते हैं क्योंकि डुआन की बाइक काफी अच्छी थी। डुआन अपनी बाइक से उतरकर कहता है कि मैं अपने बाल धो रहा था, इसीलिए वो लेट हो गया। तभी रेफरी डुआन से कहता है कि पागलों की तरह बातें करना बंद करो और मुकाबले पर ध्यान दो। और यह कहकर रेफरी बैटल शुरू ही करता है कि यांग अपनी स्वाद निकाल लेता है। तभी डुआन सभी को रुकने को बोलता है और यांग से कहता है कि तुम मेरे बालों को खराब मत करना और हमें इस फाइट को जल्दी खत्म कर देनी चाहिए और अपने बाइक पर बैठ जाता है। फिर यांग डुआन से कहता है कि क्या वो रेसिंग का मुकाबला करना चाहता है। डुआन कहता है कि मैं रेस करना चाहता हूँ, मगर तुम्हारे पास तो बाइक ही नहीं है। यह सुनकर यांग कहता है कि मेरे पास नॉर्मल बाइक नहीं है, इसीलिए वो अपने ड्रैगन को ही बाइक में बदल लेता है। यांग डुआन से कहता है कि मुकाबला चाहे स्वार से हो या बाइक से, वो दोनों में अच्छा है। वहीं लीजिन कहती है कि एक रेसिंग बैटल होगी, ये अलग और काफी अच्छा मुकाबला होगा। लेकिन लीडर हान इससे खुश नहीं थे। वो गुस्से में कहते हैं कि डीमन हंटिंग का मुकाबला है। तभी डुआन ही लीडर हान से कहता है कि रूल के हिसाब से अगर दो व्यक्ति की हाँ हो तो वो कोई भी मुकाबला लड़ सकते हैं, इसलिए अब लीडर हान भी कुछ नहीं कर सकते थे। वहीं बाहर बैठे कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने कभी ऐसा मुकाबला नहीं देखा। अब लीडर हान भी रेस के लिए मान जाते हैं और एक पोर्टल खोलकर कहते हैं कि जो भी सूरज डूबने से पहले यहाँ वापस आ गया वो ये रेस जीत जाएगा, लेकिन अगर दोनों ही नहीं पहुंच पाए तो फर्स्ट फोर क्वालिफायर हार जाएंगे। अब मुकाबला शुरू हो जाता है और दोनों ही काफी अच्छी बाइक चला रहे थे, लेकिन हम देखते हैं कि डुआन यांग से आगे होता है और यांग से कहता है कि वो फाइट नहीं जीत सकता था, लेकिन वो रेसिंग जरूर जीतेगा। ये कहकर वो अपनी बाइक और तेज कर लेता है। तभी यांग भी अपनी बाइक की रेस बढ़ाते हुए कहता है कि कोई भी मुकाबला हो वो कभी नहीं हारता। जैसे यांग ये कहता है तो डुआन गुस्सा होकर बोलता है कि उसने उसे ज्यादा बाइक चलाई है और वो बाइक से वहाँ अलग अलग स्टंट करने लगता है और यांग से कहता है कि क्या तुम ये कर सकते हो। फिर डुआन एक टायर पर बाइक चलाता है। तभी आसमान से एक आग का गोला आकर गिरता है, जिससे डुआन एक खाई की तरफ गिर जाता है, जिससे लीडर और यांग दोनों डर जाते हैं। तभी डुआन उस खाई से अपनी बाइक के साथ निकलता है। यांग उससे कहता है कि मैं बाइक रेसिंग में बहुत अच्छा हूँ। तभी डुआन भी कहता है कि मैं भी बहुत अच्छी बाइक चलाता हूँ। डुआन कहता है कि तुम मेरे लिए यहाँ रुक गए, मैं ये बात हमेशा याद रखूंगा। दोनों रेस करने लगते हैं, लेकिन अब की बार दोनों पहले से भी तेजी से बाइक चला रहे थे। वहीं बैटल फील्ड में एक मास्टर लीडर हान से कहते हैं कि शायद मीटियोर ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था। वहीं रेस में और भी ज्यादा मीटियोर गिरने लगते हैं और रेस पहले से भी ज्यादा खतरनाक हो गई थी। लेकिन डुआन को तो इससे फर्क नहीं पड़ता, वो तो यांग को अपने और भी स्टंट दिखा रहा था, जैसे बाइक से कूदकर वापस बाइक पर आकर खड़े हो जाना। तभी वहां पर डुआन देखता है कि परेशानियां और बढ़ने लगी थी, क्योंकि रास्ते टूटने लगे थे। डुआन कहता है कि लीडर हान ऐसा कैसे कर सकते हैं, लेकिन यांग बिना कुछ बोले अपनी बाइक से वहां से तेजी से निकलने लगता है। अब डुआन भी अपनी बाइक की स्पीड बढ़ा लेता है और अब उनके सामने पोर्टल था और दोनों ही पोर्टल की तरफ अपनी बाइक के साथ कूदते हैं। तभी पोर्टल के आगे का रास्ता टूट जाता है। यह देखकर डुआन यांग से कहता है कि क्या तुम मेरी तरह पागल हो। यह कहकर डुआन यांग की मदद करता है और अपनी बाइक से यांग को सहारा देता है, जिससे यांग पोर्टल के अंदर चला जाता है। लेकिन जाते वक्त यांग डुआन को देखता है जो आग में गिरने वाला था, लेकिन अब यांग ये मुकाबला जीत जाता है और लीडर हान डुआन को भी बचा लेते हैं। डुआन ने ऐसा इसीलिए भी किया होता है क्योंकि अगर दोनों हारते तो कोई आगे नहीं बढ़ता, दोनों ही मुकाबला हारते तो बाहर हो जाते। अब यांग डुआन को शुक्रिया कहता, उससे पहले ही डुआन उसे कहता है कि हम नाइट है, हम ऐसा ही करते हैं। और फिर दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं। तभी हम ऊपर उन्हीं मास्टर को देखते हैं जो बार बार लीडर हान को कुछ ना कुछ बोलते ही जा रहे थे। अभी वो लीडर हान से कहते हैं कि दोनों बहुत अच्छे नाइट है, अगर कोई भी बाहर होता तो बहुत बुरा होता। हम हाओचेन को देखते हैं जो मन में कह रहा था कि इसके साथ ही टॉप एट के मुकाबले भी खत्म हुए। अब रेफरी टॉप फोर की अनाउंसमेंट करता है और उन चारों के नाम लेता है। पहला होता है हाओचेन नाइट टेम्पल से, दूसरे नंबर पर मूनिंग असेसिन टेम्पल से, तीसरे नंबर पर शेनिंग असेसिन टेम्पल से और चौथे नंबर पर यांग नाइट टेम्पल से। अब हम लिन को देखते हैं जो हाओचेन के पीछे बैठा यही सोच रहा था कि क्या हाओचेन उससे किया हुआ वादा पूरा करेगा या नहीं। तभी शेनिंग कहती है कि वो सेमीफाइनल से बाहर हो रही है। इससे सभी हैरान होते हैं, खुद हाओचेन भी। वहीं यांग भी हैरान था क्योंकि उसे मुकाबला करना चाहता था। तभी मास्टर यिंग खड़े होकर शेनिंग से कहते हैं कि क्या वो सच में ऐसा करना चाहती है। शेनिंग कहती है कि हाँ। लीडर हान मास्टर यिंग को कहते हैं कि शेनिंग हाओचेन की टीम में आने के लिए ऐसा कर रही है। मास्टर यिंग कहते हैं कि अगर हाओचेन ने यिंग को नहीं चुना तो असेसिन टेम्पल उसे नहीं छोड़ेगा। तभी लीडर हान कहते हैं कि हाओचेन जो भी वादा करता है वो उसे पूरा जरूर करता है। वहीं हम लिन को देखते हैं जो मन में कह रहा था कि उसे पता था कि हाओचेन टॉप थ्री में जरूर आएगा। साथ ही लिन अब भी यही सोच रहा था कि हाओचेन अपना वादा निभाएगा।
या नहीं। तभी असेसिन मूनिंग भी बाहर हो जाता है। अब बचे थे सिर्फ यांग और हाओ चेन। वहीं हम यांग को देखते हैं जो खुश था कि उसे फिर से हाओ चेन के साथ मुकाबला करने का मौका मिल रहा था। वहीं शेनिंग हाओ चेन से कहती है कि मुकाबला जीतने के बाद वो अपनी टीम में पांच लोगों को रख सकता है। तभी हाओ चेन को लिन का वादा याद आता है, लेकिन वो शेनिंग को ये नहीं बता पाता क्योंकि हाओ चेन अभी फैसला नहीं ले पा रहा था। इसके बाद हम रात को हाओ चेन और येहुआ को साथ देखते हैं, जहां हाओ चेन उन्हें बता रहा था कि उसने डीमन हंटिंग कंपटीशन के बारे में सब पढ़ लिया है। वो येहुआ से पूछता है कि क्या सच में वो टू ही टीममेट्स को चुन सकता है। येहुआ कहते हैं कि ये नियम बहुत पहले से बने हुए हैं, इसीलिए सभी को ये नियम मानने होते हैं। हाओचेन कहता है कि वो सभी नियमों का पालन करेगा। इसके बाद हाओचेन कहता है कि मैं कोशिश करूंगा मैं सही फैसला लूं, क्योंकि हर परेशानी का हल जरूर होता है। इसके बाद हम हाओचेन को लीडर हान के पास देखते हैं, जहां वो लीडर हान से कहता है कि उसे उनसे एक आखिरी मदद चाहिए। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.